असम में भारी बार से करीब 26 लाख लोग प्रभावित हैं और 19 मारे जा चुके हैं सिर्फ इनसान ही नहीं असम के काजीरंगा नाशनल पार्क में जानवरों की भी भारी संख्या मौत हो रही है इस पार का 95 फीसिती हिस्सा बार में डूब चुका है बुदवार सुभा के ताजा आकड़ों के अनुसार अब तक कम से कम 49 जानवरों की मौत हो चुकी है काजीरंगा नाशनल पार्क अपने तरह तरह के जानवरों खासकर अपने वन हॉन्ड राइनोस के लिए प्रसिध है ये देश में बागों की सबसे घनी आबादी वाले इलाकों में से है काजीरंगा युनेसको की वर्ल्ड हेरिटिट साइट का हिस्सा है असम में लगातार हो रही बारिश ने इस नाशनल पार्क को लगभग पूरा डुबा दिया है 199 में से 179 फॉरिस्ट कैंप्स में बाढ़ का पानी भर चुका है ड्रमपुत्र नदी उफान पर है और पानी खत्रे के निशान से उपर बहरा है जानवरों को बचाने का काम लगातार जारी है काजीरंगा पार्क से गुजरने वाला नाशनल हाईवे 37 साथ जगहों पर डूब चुका है नुमालीगर और कालिया बोर पर वाहनों को रोग दिया गया है यहाँ पर सैक्णों वाहन फसे हुए है ताजा आखनों के अनुसार अब तक कम से कम 49 जानवरों की मौत हो चुकी है इसमें से 11 जानवर वाहनों से टकरा कर मरे हैं 16 जानवर बाढ़ में डूब कर 12 अन्यकारणों से मारे जा चुके हैं इनमे 28 हॉक डियर, 5 राइनोज, 1 हाथी, 2 सांबर, 3 वाइल्ड बोर और 3 अन्यकारणों जानवर शामिल है 52 जानवर बचाए जा चुके हैं 42 का इलाज करके उन्हें जंगलों में छोड़ दिया गया है और 7 का इलाज जारी है यहां के जानवर हाइवे पार करके कारवी पहाडी के उपरी इलाकों की तरफ पलायन कर रहे हैं लोगों के अनुसार खाना ढूनने के लिए जानवर पहाडी पर जा रहे हैं और शिकारी इस मौके का फाइदा उठाने की ताक में है पार का प्रशासन जानवरों की सुरक्षा के लिए ज्यादा चौकनना है सरकारी डेटा के अनुसार 2017 में काजी रंगा में आई बाढ में 360 जानवर मारे गए थे जिसमें 31 राइनोस थे साधिक अतिवारी गो नियूज